उत्तर प्रदेश के कसगंज जिले से एक रोंगटे खड़े कर देने वाले हादसे की खबर सामने आ रही है। यहां सुबह 40 लोगों से भरी एक ट्रैक्टर ट्रॉली तालाब में पलट गई, जिसमें सवार 15 लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। मरने वालों में 8 महिलाएं और 7 बच्चे शामिल बताए जा रहे हैं और फिलहाल मौके पर रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है और बड़ी संख्या में स्थानीय लोग भी मदद कर रहे हैं और साथ ही घायलों को जिला अस्पताल रेफर किया गया है। बताया जा रहा है कि सभी लोग एटा के जैथरा के रहने वाले हैं और आसपास के लोगों ने बताया कि ट्रैक्टर काफी तेज स्पीड से चल रहा था और कंट्रोल खोने से ट्रैक्टर सड़क से उतरकर सीधा तालाब में जा गिरा। बताया जा रहा है कि सभी लोग माघी पूर्णिमा पर ट्रैक्टर ट्रॉली से कासगंज स्थित कादरगंज घाट पर गंगा स्नान करने के लिए जा रहे थे, तभी रियाबगंज पटियाली मार्ग पर गड़ई गांव के पास ये हादसा हो गया। हादसे के बाद मौके पर चीख पुकार मच गई। चीखने चिल्लाने की आवाज सुनकर आसपास के लोग पहुंचे और देखते ही देखते बड़ी संख्या में लोग जुट गए और लोगों ने तेजी से मदद करना शुरू कर दिया। इस बारे में डीएम ने बताया कि हादसे में 15 लोगों की मौत हो चुकी है, इनमें 7 मासूम बच्चे और 8 महिलाएं शामिल हैं। मौके पर पहुंचे एक ग्रामीण ने बताया कि हम लोग तालाब के पास खड़े हुए थे, तभी अचानक से ट्रैक्टर ट्रॉली काफी तेज स्पीड में आते हुए दिखाई दी। ट्रैक्टर ट्रॉली बेकाबू होते हुए तालाब में चली गई, जिसमें से ट्रैक्टर ट्रॉली के किनारे खड़े लोग तो छिटक कर पानी में गिरे, जबकि ट्रैक्टर ट्रॉली में बैठे लोग पानी के अंदर समा गए। कई तो ट्रैक्टर ट्रॉली के नीचे तक दब गए। चीखने चिल्लाने की आवाज सुनकर हम लोग दौड़कर मौके पर पहुंचे। दूसरे ग्रामीण भी बुलाए गए। हम लोगों को भी जो दिखा उसका हाथ खींचकर उसे बाहर निकाला गया। हम लोग बस ये चाह रहे थे कि ज्यादा से ज्यादा लोग पानी से बाहर आ सके। वहीं किसी ने पुलिस को घटना की जानकारी दी। इसके बाद एम्बुलेंस और पुलिस भी मौके पर पहुंची और बेहोश हुए लोगों को एम्बुलेंस से जिला अस्पताल ले जाया गया। हादसे के बारे में एसपी अपर्णा कौशिक ने बताया, घटना की जानकारी मिलते ही हम लोग मौके पर पहुंचे और सभी लोगों को बाहर निकाला गया। कुछ लोगों के अंदर होने की जानकारी मिल रही है और उनकी भी तलाश की जा रही है। तालाब को 3 से 4 बार चेक करवाया गया है और अभी भी तलाश जारी है। अस्पताल में डॉक्टर्स की टीम को बेहतर इलाज के निर्देश भी दिए गए हैं। वहीं सीएम योगी ने मृतकों के परिजनों को 2-2 लाख और घायलों को 50,000 रुपए देने का ऐलान किया है और इसके साथ ही कैबिनेट मंत्री लक्ष्मी नारायण चौधरी और राज्य मंत्री अनूप प्रधान वाल्मीकि को तत्काल घटनास्थल पर पहुंचने के निर्देश दिए गए हैं।